नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री है, show that each z one equal to minus one plus iota and z two equal to minus one minus iota satisfies the equation z square plus two z plus two equal to zero. तो यहाँ पर हमारे पास z की दो वैल्यूज़ गिवन है, हमने पहले एक वैल्यू पुट करनी है इस इक्वेशन में तो हमें दोनों तरफ ज़ीरो मिलना चाहिए, फिर दूसरी इक्वेशन पुट करेंगे तो दोनों तरफ ज़ीरो मिलना चाहिए। तो हम कहेंगे ये दो वैल्यूज़ इस इक्वेशन के सोल्यूशन हैं, अगर नहीं मिलते तो हमारे पास ये सोल्यूशन नहीं होंगे। तो अब हम इसमें पुट करेंगे z1 को पहले माइनस वन प्लस एयोटा को, तो हम पुट करते हैं c की जगह माइनस वन प्लस एयोटा का स्क्वायर और plus two into minus one plus iota plus two equal to zero. Square को ओपन करते हैं तो यहाँ पर हमें मिलता है one minus one minus two iota, चूँकि यहाँ पर माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन मिलेगा और प्लस एयोटा के स्क्वायर की जगह हम माइनस वन लिख रहे हैं। माइनस टू ए बी है तो माइनस टू ए बी का मतलब ये है कि माइनस टू आयोटा और टू मल्टीप्लाई हुआ माइनस वन के साथ तो टू मिला, और इस तरीके से टू मल्टीप्लाई हुआ आयोटा के साथ तो प्लस टू आयोटा और ये प्लस टू। अब प्लस टू माइनस टू के साथ cancel, plus two iota minus two iota के साथ cancel, one minus one cancel हुए तो ज़ीरो मिला, तो ये इक्वल टू ज़ीरो आया है। इसका मतलब ये है कि ये सेटिस्फाई करता है, ये इसका एक सोल्यूशन है। अब दूसरी वैल्यू चेक करते हैं तो दूसरी वैल्यू में हमारे पास है z two equal to minus one minus iota. अब इसको पुट करते हैं तो यहाँ पर हमें हमारे पास इक्वेशन है z square plus two z plus two equal to zero, तो ये हो जाएगा माइनस वन माइनस एयोटा का square plus two into minus one minus iota plus two equal to zero. तो ओपन करते हैं स्क्वायर को, वैल्यूज़ को सिंप्लीफाई करते हैं तो यहाँ पर हमें माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन होता है और माइनस आयोटा का स्क्वायर, आयोटा का स्क्वायर हमें माइनस वन देता है, और चूँकि ये हमारे पास माइनस टू ए बी आता, प्लस टू ए बी आता है तो हो जाएगा प्लस टू आयोटा और माइनस टू, और इस तरीके से यहाँ पर टू इंटू माइनस आयोटा तो माइनस टू आयोटा और प्लस टू। अब वन माइनस वन ये आपस में कैंसिल हो रहे हैं, two iota plus minus two iota के साथ कैंसिल और माइनस टू प्लस टू के साथ कैंसिल, तो इक्वल टू ज़ीरो आ रहा है। इसका मतलब ये है कि ये वैल्यू भी सेटिस्फाई कर रही है हमारे पास इक्वेशन को, तो इसका मतलब ये है कि दोनों जो वैल्यूज़ गिवन है ये सेटिस्फाई करते हैं इस इक्वेशन को, तो ये इसके सोल्यूशन है। क्वेश्चन नंबर फोर है, determine whether one plus two iota is a solution of z square minus two z plus five equal to zero. तो हमने चेक करना है क्या वन प्लस टू एयोटा इस इक्वेशन का एक सोल्यूशन है या नहीं, तो इसको पुट करेंगे इस इक्वेशन में, सोल्यूशन में।
तो अब हम इस वैल्यू को पुट करते हैं तो यहाँ पर हमें मिलता है वन प्लस टू एटा का whole square minus two into one plus two iota plus five equal to zero. Square को ओपन करते हैं तो हमारे पास दोनों तरफ ज़ीरो आना चाहिए। यहाँ पर है वन का स्क्वायर और यहाँ पर टू आयोटा का होल स्क्वायर लेंगे और plus two into one into two iota और minus two into one minus two और minus two into two iota से माइनस फोर आयोटा और प्लस फोर। स्क्वायर को ओपन करते हैं तो ये हमारे पास होगा टू का स्क्वायर फोर और आयोटा के स्क्वायर की जगह आएगा माइनस वन, तो ये माइनस फोर हुआ और यहाँ पर हमें मिला प्लस फोर आयोटा और minus two minus four iota plus five. तो हमारे पास यहाँ पर आया minus three minus two plus five, तो माइनस फाइव प्लस फाइव ये कैंसिल हुए और four iota minus four iota के साथ कैंसिल हुआ तो ज़ीरो मिला, तो ज़ीरो इक्वल टू ज़ीरो। इसका मतलब ये है कि ये जो वैल्यू गिवन है ये इस इक्वेशन का एक सोल्यूशन है, क्योंकि ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है find all the solution to the following equation. तो हमारे पास पार्ट वन है z square plus z plus three equal to zero. तो हमने इसका सोल्यूशन फाइंड करना है, z की वैल्यूज़ फाइंड करनी है। चूँकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो इसका मतलब ये है कि इसके दो सोल्यूशन होंगे मैक्सिमम। तो इसे सोल्यूशन में हम लेते हैं, कंपेयर करते हैं इसे हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन के साथ, यानी a z square plus b z plus c equal to zero. तो यहाँ पर ए इक्वल टू वन मिल रहा है, बी इक्वल टू वन और सी इक्वल टू थ्री मिल रहा है। अब इन वैल्यूज़ को पुट करें क्वाड्रेटिक फार्मूला में, जो कि है हमारे पास z equal to minus b plus minus square root of b square minus four a c divide by two a. तो वैल्यूज़ पुट करते हैं तो हमें मिलता है minus one plus minus square root of one square minus four into one into three divide by two one into one. तो सिंप्लीफाई करें तो हमें मिलता है minus one plus minus square root of one minus twelve divide by two. तो minus one plus minus square root of minus eleven divide by two. तो माइनस इलेवन को हम एक अलहदा करके लिखें, यहाँ पर माइनस वन का स्क्वायर रूट और स्क्वायर रूट ऑफ अलेवन अलहदा लिखें तो square root of minus one से हमें आयोटा मिलेगा और स्क्वायर रूट ऑफ अलेवन इस तरीके से रहेगा। तो अब हम यहाँ पर इन्हें एक दफ़ा प्लस में एक दफ़ा माइनस में लें तो दो सोल्यूशन आ गए हमारे पास। तो इसका सोल्यूशन सेट में हम इन्हें लिखते हैं, ये हमारे पास इस इक्वेशन के सोल्यूशन है। अब पार्ट थ्री हमारे पास z square minus two z plus iota equal to zero. तो हम इसे यहाँ पर कंपेयर करते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के साथ, तो ए इक्वल टू वन मिल रहा है, b equal to minus two और सी इक्वल टू एयोटा।
वैल्यूज़ को पुट करते हैं फार्मूला में, जो कि है minus b plus minus square root of b b square minus four a c divide by two है। तो ये हो जाएगा minus into minus one plus minus square root of minus two का square minus four into one into one divide by two one. तो इससे हमें मिला two into plus minus square root of four minus four iota divide by two. तो हमारे पास जो फोर है इसे हम कॉमन लेते हैं तो हमारे पास वन माइनस आयोटा रह जाएगा। अब फोर का स्क्वायर रूट अलहदा लेते हैं और बाकी जो वैल्यू है इसका स्क्वायर रूट अलहदा हुआ। तो फोर का जो square square root of four है इससे हमें टू मिलेगा। अब टू को कॉमन लेते हैं तो डिवाइड में टू के साथ कैंसिल हो जाएंगे तो हमें मिलेगा यहाँ पर। अब ये टू और टू कैंसिल हो रहे हैं तो हमारे पास जो बाकी वैल्यू है, चूँकि डिवाइड में फिर वन आ जाएगा तो उसे लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो हमारे पास रह जाएगा one plus minus square root of one plus iota. तो ये हमारे पास सोल्यूशन है, दो आंसर हैं, एक दफ़ा प्लस में लिखें एक दफ़ा माइनस में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है find the solution to the following equation. तो पार्ट वन है z की power four plus z square plus one equal to zero. तो हम इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर चूँकि ये क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का हमारे पास कोई आंसर नहीं आता, ये रॉन्ग क्वेश्चन है। अगर ये क्वेश्चन इस तरीके से हो z square plus z plus one equal to zero, तो इसे हम सिंप्लीफाई करके सोल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम ए इक्वल टू वन ले रहे हैं, बी इक्वल टू वन और सी इक्वल टू वन। अब इन वैल्यूज़ को पुट करते हैं क्वाड्रेटिक फार्मूला में, तो हमें मिलता है minus one plus minus square root of one square minus four into one into one divide by two into one. तो ये हुआ minus one plus minus square root of minus three divide by two. जो स्क्वायर रूट में माइनस थ्री है, यहाँ पर माइनस वन अलहदा लिखते हैं स्क्वायर रूट में और स्क्वायर रूट ऑफ थ्री अलहदा लिखा। अब square root of minus one की जगह आयोटा आ जाएगा। तो ये हुआ minus one plus minus square root of three और square root of minus one की जगह हमने आयोटा लिखा, लेकिन इस तरफ लिख दिया डिवाइड में टू। तो अब हमारे पास ये हो जाएगा one minus one divide by two plus minus square root of three divide by two. तो एक दफ़ा प्लस में एक दफ़ा माइनस में, ये हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर टू, जिसमें वैल्यू गिवन है z cube equal to minus eight. तो इसे अरेंज करके हम लिखें तो हमारे पास z cube plus eight equal to zero हो जाएगा। तो अब हम चूँकि हमारे पास ये बन रहा है z cube plus two cube equal to zero, इस फार्मूले को ओपन करते हैं तो हमारे पास आता है z plus two into z square minus two z plus four equal to zero. चूँकि फार्मूला हमारे पास ये बनता है, इस फार्मूले के मुताबिक हमने ओपन किया है।
अब z plus two equal to zero आया और z square minus two z plus four equal to zero. तो एक वैल्यू यहाँ पर z की हमें टू मिल रही है और इसको हम सॉल्व करने के लिए a इक्वल टू वन ले रहे हैं, b equal to minus two और c इक्वल टू फोर। तो अब इन वैल्यूज़ को पुट करते हैं क्वाड्रेटिक फार्मूला में, जो कि हमारे पास ये मौजूद है। इसमें वैल्यूज़ पुट करते हैं तो हमें मिलता है two plus minus square root of minus two का square minus four into one into four divide by two into one. Simplify करते हैं तो हमें मिलता है यहाँ पर two plus minus square root of four minus sixteen divide by two. तो ये हो जाएगा two square root of two plus minus square root of minus twelve divide by two. तो हम यहाँ पर चूँकि माइनस ट्वेल्व की जगह माइनस वन को अलहदा लिखते हैं और माइनस ट्वेल्व को अलहदा, तो square root of minus one की जगह आयोटा पुट करते हैं। तो ये हमारे पास है z equal to two plus minus square root of twelve into iota divide by two. तो इसे हम लिख सकते हैं ट्वेल्व की जगह फोर इंटू थ्री, चूँकि हम फोर का अलहदा स्क्वायर रूट लेंगे और थ्री का अलहदा, तो फोर स्क्वायर रूट से बाहर आ जाएगा टू बनकर। तो ये हो जाएगा हमारे पास two plus iota into two square root of three divide by two. अब टू कॉमन लेकर कैंसिल कर सकते हैं, तो बाकी वैल्यूज़ हमारे पास है one plus minus iota into square root of three. तो ये हमारे पास सोल्यूशन है, एक दफ़ा प्लस में एक दफ़ा माइनस में। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, उसमें z माइनस वन का cube equal to minus one है। तो क्यूब फार्मूले को ओपन करते हैं तो हमें मिलता है z cube minus three into z square plus three z minus one equal to minus one. तो माइनस वन इस तरफ आकर प्लस हुआ, ये आपस में कैंसिल हुए। तो यहाँ से हमने z कॉमन लिया तो इधर बाकी z स्क्वायर और यहाँ पर minus three z plus three रह गया। तो एक दफ़ा z इक्वल टू ज़ीरो लेंगे और बाकी जो वैल्यू है z square minus three z plus three equal to zero लिया। अब इसको सॉल्व करते हैं तो इसके लिए इक्वल टू वन लिया, b equal to minus three, c equal to three, quadratic formula put करते हैं वैल्यूज़ तो हमें मिलता है यहाँ पर minus into minus three plus minus square root of minus three का square minus four into one into three divide by two into one. Simplify करते हैं तो हमें मिलता है three plus minus square root of nine minus twelve divide by two. तो ये हुआ three plus minus square root of minus three divide by two. तो square root of minus three को एक दफ़ा माइनस वन लेते हैं स्क्वायर रूट का, square root of minus one लेते हैं और दूसरी दफ़ा स्क्वायर रूट ऑफ माइनस थ्री। अब square root of minus one की जगह हम आयोटा पुट करते हैं तो ये हो जाएगा three plus minus square root of three into iota divide by two. अब अलहदा अलहदा लिखते हैं तो three divide by two plus minus square root of three divide by two का आयोटा। तो ये हमारे पास एक दफ़ा प्लस में एक दफ़ा माइनस में दो आंसर आ जाएंगे। तो ये इसका सोल्यूशन सेट है।